नमस्कार दोस्तों आप देख रहे हैं नेक्स्ट नाइन स्वोर्ट्स और मेरा नाम है रोशिनम्या इंडिया ओर अउस्ट्रिलिया के बीच में कोई भी मैच हो और उसमें दोनों खेलाडियों के बीच कोई भेरंत नहों ऐसा कभी नहीं हुआ दरसल भारत और उस्ट्रेलिया के बीच मेलबर्न टेस्ट में मज़ेदार स्लेजिंग देखने को मिली टीम इंडिया के विकेट कीपर रिशब पंत और उस्ट्रेलियाई बलेबास मैथ्यू वेट के बीच जुबानी जंग होई जिससे लोगों ने टेस्ट क्रिकेट का लुफ्त उठाया उस्ट्रेलियाई पारी के 25 वे ओवर में मैथ्यू वेट को रिशब पंत विकेट के पीछे से बोलते वे नजर आये इस पर वेट ने उन्हें घूर कर देखा उस समय बुम्रा बॉलिंग कर रहे थे और मैथ्यू वेट उनकी गेंज को डिफेंड कर रहे थे मैथ्यू वेट का ध्यान भटकाने के लिए रिशब पंत लगातार उन पर कॉमेंट कर रहे थे और वेट की बल्लेबाजी पर मांसिक दवाव बढ़ रहा था रिशब पंत ने विकेट के पीछे से कॉमेंट किया हे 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 इस पर मैथ्यू वेट ने पलट वार किया वेड ने परिशान होकर हे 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 कहा कि तुम बार बार मैदान के बाहर लगी बड़ी स्क्रीन को क्यूं देख रहे हो तुम्हारा वजन 25 से 30 किलो ग्राम जादा है खुद को बिग स्क्रीन पर देखो मैं आपको दिखाऊंगा कि आप कैसे दिखते हो वेड ने कहा कि आप स्क्रीन पर आते हो तब बहुत फणी दिखते हो मैथ्यू वेड ने तीसरे दिन का खेल खत्म होने के बाद फॉक्स स्पोर्ट से कहा कि डिशपंत हमेशा हसाता रहता है वह ज़्यादा कुछ नहीं बोलता वह बस आप पर हसता रहेगा मुझे समझ नहीं आता कि उनको हसने की क्या कारण है शायद या मेरी बैटिंग हो सकती है बता दें कि दूसरी पारी में मैथ्यू वेड शालिस रन के नीजी स्कोर पर रविंदर जरेजा की गेंद पर आउट हो गए वेड ने 137 गेंद खेल कर दील शौको की मदद से 37 रन बनाए